हमारी पक्रिती में कई ऐसी चीजे होती है जो हम सब को जानना बहुती जरूरी होता है आज मैं आपको पक्रिती के वॉर्ल टॉप टेन मोस्ट पोपुलर फ्लावार दस सबसे लोग प्रियो फूलो के बारे में बताऊंगा दोस्तो आप देख रहे है टेक्नो नेचरल व्यू मेरा नाम है अंकूल चलिए दोस्तो शूरू करते हैं आज की विडियो नमबर टेन जस्मिन यानी चमिली का फूल सबसे लोग प्रियो फूलो में एक होने के इलावा इंडोनेशिया के एक राष्टियो फूल है दुनिया भर में डियो ट्रेन और साबून में चमिली का गंत अच्ताधिक उपियुक क्या जाता है नमबर नाइन गेरवेरस गेरवेरस आपनी सुन्दर तको एक ब्रिस्तित के पिटोलम से उत्क्रिष्ट दो लिपो बाले रिफ्लेक्स के साथ उत्पन करता है ए मासुमियत और पवित्रोता का प्रतिक है नमबर एट कार्नेशन्स कार्नेशन सबसे लोग ह्प्रिव फूल है और गुल दस्ता के लिए सबसे अधिक इस्तेमल किया जाने वाला फूल भी है और इनका सबसे अधिक उपियुक मत्री दिवस समारों के लिए किया जाता है नमबर सेवन और्किट और्किट फूलों के बिशाल परिवार से समंदित है और इसमें ऐसी फूल होते है जो रंगिन और सुगंधित होते है ये फूल बरे परिवारों बिशेश रूप से कई बच्चों वाला परिवार के प्रति के रूप में जाने जाते है और कितने अपना नाम दुनिया के सबसे लोग परियो फूलों में शुरुक सित रखा है नमबर सिक्स डेजी यानि गुलबहर गुल बाहर ग्राहों के चारों और आसानी से पाया जाता है और लोग इसे सूरज मुखी के चचरे भाई भी कहते है उनकी सुन्दरता उन्हें घर की बगीचे के फूलों के रूप में पसंदिता पिक बनाता है नमबर फाइब मेरी गुल्ट यानी गेंदे का फूल गेंदा अपने घने और हरे भरे पत्तों के लिए प्रसिद है और इसकी सुन्दरता और नामों ने इसे सबसे लोग प्रियो फूलों की सूची में शामिल कर लिया है गेंदे का अध्धत में एक महत्तो भी है नमबर फोर डैफो डिल डैफो डिल सन्मान और सन्मान के प्रतिनी धी डैफो डिल एशिया उत्तर अमेरिका और यूरूप के मूल निबासी है और डैफो डिल की लगभग सो से अधिक प्रजाती है सूरज मुखी लोक्रियो है क्योंकि इसे उगाना आसान है और इसका उपियूग मानब उद्भब के लिए भी काफी स्तर पर किया जाता है ये वफादरी का प्रतिक है क्योंकि ये हमेशा अपना चेहरा सूरज की और रखता है नमबर टू टिवलिप टिवलिप बरे और विशेश फूल होते है जिनकी खेती शूरु में तूर को दारा की जाती थी टिवलिप के फूल को यूरिपेन लोग ओटोमन समरज्य का प्रतिक मानते है लोकप्रियों पकर के फूलों में टिव लीप का आमतोर पर उल्लेक नहीं किया जा सकता है लेकिन ए इस बात को नहीं बदलता है कि ए कितना सुन्दर और रमनिया है नमर वान रोस यानी गुलब दस सबसे लोकप्रियों फूल की सूची में इस पस्ट कारणों से गुलब को शेश पर होना चाहिए उनके पास इस तरह की अंत्ररष्टिय अपिल है तो इसमें कोई शक नहीं कि गुलब सबसे लोकप्रियों फूलों में से है वे बिभिन रंगों में उपलप्त है लाल गुलब के फूल का इस्तेमाल आम तोर पर पियार और रोमेंस को दर्शाने के लिए किया जाता है तो ये वो वोल्ड टॉप टैन मोस्ट पोपुलर फ्लावर थे आपको कौन सा फूल सबसे अच्छा लगा कॉमेंट करके जरूर बताईए ये जान करी अपने दोस्तों और फेमिली के साथ शेयर करें ताकि ये रोचक तक तक को जान पाए अगर आपको ऐसी रोचक और मज़दार वीडियो देखना चाते है तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए टेक्नो नेचरल भीयो